भव्य, दिव्य, बाल रूप और मनमोहक स्वरूप में अयोध्या विराजे भगवान श्री राम। प्राण प्रतिष्ठा का समारोह हुआ पूरा, मानो राम का हो रहा हो राजतिलक। जी हां, भगवान श्री राम की नगरी अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा समारोह संपूर्ण हो गया है और इसके साथ ही लोगों का 500 सालों पुराना इंतजार भी खत्म हो गया। रामलला गर्भगृह में विराजमान हो गए हैं, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रामलला की पूजा अर्चना की और इसके बाद मूर्ति पूजा का अनुष्ठान पूरा किया गया। इस दौरान संघ प्रमुख मोहन भागवत, उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ और यूपी की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल भी वहां मौजूद थी। सोने तथा फूलों से सजी इक्यावन इंच की रामलला की भव्य मूर्ति के चेहरे की मुस्कान हर किसी को अपनी ओर मोह रही है। रामलला के सिर पर स्वर्ण मुकुट है और गले में हीरे मोतियों की हार है। इसके अलावा कानों में कुंडल सुशोभित है, हाथ में स्वर्ण धनुष बाण है। रामलला पीली धोती पहने हुए नजर आ रहे हैं। इतना ही नहीं, राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के लिए अयोध्या दुल्हन की तरह सजकर तैयार थी और देश विदेश से हजारों मेहमान रामनगरी अयोध्या पहुंचकर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में शामिल हुए। क्या क्रिकेटर, क्या बॉलीवुड, क्या बड़ी-बड़ी हस्तियां सभी अयोध्या में मौजूद थे। प्राण प्रतिष्ठा समारोह के समापन के बाद अब अयोध्या में आए हुए वीवीआईपी मेहमानों का स्वागत किया जा रहा है। राम मंदिर के बाहर ही बनाए गए मंच पर आप देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, मोहन भागवत, उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ से लेकर यूपी की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल भी मौजूद हैं। साथ ही राम मंदिर तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष सहित कमेटी के तमाम लोग वहां पर मौजूद हैं और अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां से लोगों को संबोधित कर रहे हैं। कुल मिलाकर ये हर्ष और उल्लास की बात है। पूरे देश में रामलला प्राण प्रतिष्ठा को लेकर दिवाली की धूम है और इसे ही असली दिवाली माना जाएगा, क्योंकि जिन चौदह वर्ष की वनवास के बाद देश में दीपावली का त्योहार मनाया जाता है, सोचिए जब रामलला पाँच सौ वर्षों बाद अयोध्या में विराजमान हुए तो ये दिन किस तरह अपनी भव्यता को दर्शाएगा। भारत ही नहीं बल्कि पूरे देश और दुनिया भर में रामलला के नाम की गूंज हो रही है। लोग जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं। हर जगह दीपावली जैसी धूम है, मार्केटें सजी हुई है, गली चौक चौराहे की साफ सफाई करके उसे सुसज्जित किया गया है।
देश भर के मंदिर में पूजा आरती और अनुष्ठान जारी है। सभी मंदिरें सज धज कर बिल्कुल अपने प्रभु श्री राम के स्वागत में तैयार खड़ी दिख रही है। इतना ही नहीं, सरयू घाट को भी सजा दिया गया है और आज अयोध्या में 10 लाख दीपक सरयू घाट के किनारे जगमगाने वाले हैं। तो चलिए भगवान श्री राम का हम सब भी दिल खोलकर स्वागत करें और अपने घर के बाहर आज रात में कम से कम पांच दीपक जरूर जलाएं। तो ये थी इस वक्त की ब्रेकिंग अपडेट। ऐसे ही खबरों में बने रहे। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।